नमस्कार दोस्तों, मैं जीवन कुमार, हमारे चैनल Vastu Gyan Sagar में आपका स्वागत है।
दोस्तों, आज बात करेंगे कि मनी प्लांट को घर की किस दिशा में लगाने से लाभ होता है और किस दिशा में हानि, और इसे घर में लगाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, मनी प्लांट एक ऐसा पौधा है जिसे लोग धन की बरकत के लिए अपने घर में लगाते हैं। दोस्तों, इस पौधे के संबंध में हमारे समाज में एक मान्यता प्रचलित है कि यह पौधा धन को अपनी ओर खींचता है। ऐसा माना जाता है कि जिस घर में मनी प्लांट का पौधा लगा होता है उस घर में धन की कभी कमी नहीं होती। इस पौधे को घर में लगाने से घर के स्वामी और सदस्यों को आर्थिक मुश्किलों का सामना कभी नहीं करना पड़ता। इसके अलावा दोस्तों, वास्तुशास्त्र के अनुसार भी मनी प्लांट को घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। वास्तु के अनुसार मनी प्लांट को घर की सही दिशा में लगाने से घर में धन, धान्य और सुख समृद्धि की वृद्धि होती है और यह पौधा व्यक्ति के जीवन में आ रही धन संबंधी सभी मुश्किलों को दूर करता है। लेकिन दोस्तों, अगर इस पौधे को गलत दिशा में लगाया जाए तो यह पौधा फायदे की जगह नुकसान भी पहुंचा सकता है। दोस्तों, कई बार घर में मनी प्लांट का पौधा लगा होने के बावजूद भी हमें इसके सकारात्मक परिणाम नहीं मिलते। दोस्तों, इसका कारण है मनी प्लांट के पौधे का गलत दिशा में लगा होना। इसलिए दोस्तों, आइए जानते हैं कि वास्तुशास्त्र के अनुसार मनी प्लांट के पौधे को घर की किस दिशा में लगाने से लाभ होता है और किस दिशा में हानि, और इसे घर में लगाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। वास्तु के अनुसार दोस्तों, घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण में मनी प्लांट को कभी नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि यह दिशा मनी प्लांट लगाने के लिए सबसे नकारात्मक मानी जाती है। दोस्तों, इस दिशा में मनी प्लांट को ना लगाने का मुख्य कारण देवगुरु बृहस्पति जी और शुक्रदेव की आपसी दुश्मनी है। दोस्तों, इनकी दुश्मनी का कारण यह है कि बृहस्पति जी देवों के गुरु हैं और शुक्रदेव राक्षसों के गुरु हैं। वास्तुशास्त्र के अनुसार दोस्तों, घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण के स्वामी ग्रह देवगुरु बृहस्पति जी हैं और मनी प्लांट की बेलों के कारक ग्रह शुक्रदेव हैं, जो एक दूसरे के शत्रु हैं। इसलिए दोस्तों, शुक्र ग्रह से संबंधित पौधे को देवगुरु बृहस्पति के स्थान पर रखना गलत होता है। इस दिशा में मनी प्लांट के पौधे को लगाने से घर के स्वामी और सदस्यों को कोई लाभ नहीं होता, बल्कि उल्टा नुकसान ही होता है। इस दिशा में मनी प्लांट लगाने से घर के सदस्यों को आर्थिक हानि का सामना करना पड़ता है और यह पौधा पारिवारिक रिश्तों में तनाव और दरार भी उत्पन्न करता है, जिससे घर का वातावरण भी तनावपूर्ण होने लगता है। इसलिए दोस्तों, घर के उत्तर पूर्व या ईशान कोण में मनी प्लांट को भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए।
वास्तु के अनुसार दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को घर में लगाने के लिए सबसे उत्तम दिशा दक्षिण पूर्व या अग्नि कोण होती है। दोस्तों, इस दिशा में मनी प्लांट लगाने का कारण यह है कि इस दिशा के स्वामी शुक्र ग्रह हैं और मनी प्लांट की बेलों या लताओं का कारक ग्रह भी शुक्र ग्रह को माना जाता है। इसलिए दोस्तों, मनी प्लांट को अपने खुद के कारक ग्रह के क्षेत्र यानी दक्षिण पूर्व या अग्नि कोण में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। इस दिशा में मनी प्लांट लगाने से घर में धन की कभी कमी नहीं रहती और घर के सदस्यों को सुख समृद्धि और मान सम्मान की प्राप्ति भी होती है। इसलिए दोस्तों, इस दिशा में मनी प्लांट को लगाना बहुत शुभ फलदायी होता है। इसके अलावा इस दिशा के देवता गणेश जी को भी माना गया है, जो हर काम को सफल बनाते हैं और अमंगल को दूर करते हैं। इस दिशा में मनी प्लांट लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है, परिवार में शांति का माहौल बना रहता है और घर के स्वामी और सदस्यों को कई प्रकार की मुसीबतों से छुटकारा मिलता है। इसलिए दोस्तों, मनी प्लांट को दक्षिण पूर्व या अग्नि कोण में लगाना बहुत उत्तम होता है। वास्तु के अनुसार दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को हमेशा हरा भरा रखना चाहिए। इस पौधे के पत्ते कभी भी पीले, सफ़ेद या मुरझाए हुए नहीं होने चाहिए, क्योंकि इसके संबंध में ऐसा माना जाता है कि यह पौधा जितना हरा भरा रहेगा, घर में धन की बढ़ोतरी भी उतनी ही होगी। इसलिए दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को हर रोज जरूरत के अनुसार पानी देना चाहिए और इसकी अच्छे से देखभाल करनी चाहिए ताकि इस पौधे की पत्तियां कभी मुरझाए ना। इसके अलावा दोस्तों, इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि इस पौधे की जो पत्तियां मुरझाई या पीली हों, उन्हें तुरंत ही काट कर पौधे से अलग कर देना चाहिए, क्योंकि ऐसी पत्तियां घर में नकारात्मक ऊर्जा फैलाती हैं। वास्तु के अनुसार दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे की पत्तियां या बेल हमेशा ऊपर की तरफ ही बढ़नी चाहिए। इस पौधे की पत्तियां कभी भी ज़मीन पर नहीं फैलने देनी चाहिए, क्योंकि ज़मीन पर फैली इसकी पत्तियां घर में नकारात्मक ऊर्जा उत्पन्न करती है। इसके अलावा ऐसा माना जाता है कि इससे घर के स्वामी और सदस्यों की उन्नति में बाधा उत्पन्न होती है। इसलिए दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे की बेल को किसी डंडे या दीवार के सहारे से या किसी धागे से बांधकर ऊपर की तरफ ही रखना चाहिए, ताकि वह बेल हमेशा ऊपर की तरफ ही बढ़े। वास्तु के अनुसार दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को हमेशा घर के अंदर लगाना ही शुभ होता है, क्योंकि इस पौधे के अंदर सकारात्मक ऊर्जा होती है। दोस्तों, अगर इस पौधे को घर से बाहर लगाया जाए तो हमें इसका कोई लाभ नहीं मिल पाता, क्योंकि इस पौधे को घर के बाहर लगाने से इसकी सकारात्मक ऊर्जा हमें नहीं मिल पाती है। इसलिए दोस्तों, इस पौधे को हमेशा घर के अंदर लगाने से ही हमें इसका लाभ मिलता है। इस पौधे को घर में लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह हमेशा बना रहता है। इससे घर की नकारात्मक ऊर्जा दूर होती है, जिससे घर का माहौल हमेशा शांत और खुशनुमा बना रहता है। इसलिए दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को घर के बाहर लगाने से हमेशा बचना चाहिए।
वास्तु के अनुसार
दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को मिट्टी के गमले के अलावा बोतल में पानी भर कर भी लगाया जा सकता है। दोस्तों, पानी की बोतल में भी इस पौधे को लगाना अच्छा होता है, लेकिन दोस्तों इस पौधे को पानी की बोतल में लगाते समय इस बात का हमेशा ध्यान रखें कि इसका पानी कुछ दिनों बाद ज़रूर बदल देना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों इस पौधे को हमेशा ऐसी जगह रखें जहां ज़्यादा धूप ना हो, क्योंकि ज़्यादा गर्मी के कारण भी यह पौधा मुरझा सकता है। दोस्तों, मनी प्लांट के पौधे को हरा भरा रखने के लिए इन छोटी छोटी बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए ताकि आपको इस पौधे की सकारात्मक ऊर्जा का लाभ हमेशा मिलता रहे।
दोस्तों, कहते हैं कि ज्ञान बांटने से ज्ञान और बढ़ता है, इसलिए आप हमारे चैनल को अपने दोस्तों और रिश्तेदारों से शेयर करें और आगे की जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।